class 9th वाले सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी मित्र ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि कुछ ही दिन बाद अब आपके त्रैमासिक एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो उसके लिए पेपर में जो आने वाले वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं वो आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। आप सभी राइट आंसर भी इनको बताइएगा, अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा और आगे भी इसी प्रकार वीडियो पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन जैसे कि आप देखेंगे, वायु का दाब जैसे जैसे घटता है वैसे वैसे द्रव का क्वथनांक बढ़ता है, घटता है, स्थिर रहता है, इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा घटता है। अगला क्वेश्चन है, गैस का द्रव में परिवर्तन कहलाता है। गैस का द्रव में परिवर्तन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है साथियों संघनन कहलाता है। गैस जो है वो किस में बदल जाती है? द्रव में बदल जाती है, तो ये क्या कहलाता है? संघनन। अगला क्वेश्चन है आपका थर्ड वाला, वे ताप जिस पर ठोस द्रव में परिवर्तित होता है कहलाता है, तो वो कहलाएगा आपका साथियों द्रवणांक। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पदार्थ के कणों को एक साथ बांध कर रखने वाला बल कहलाता है। जो पदार्थ होते हैं उनके कणों को एक साथ जो बांध कर रखने वाला जो बल होता है वो कहलाता है अंतराणुक बल। क्या कहा जाता है? अंतराणुक बल। जितने भी 9th वाले स्टूडेंट जुड़ रहे हैं एक बार अपने सभी साथियों को जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि दोस्तों अब आपको क्लास 9th के ऑल सब्जेक्ट के वीडियो एक के बाद एक मिलने वाले हैं। साथ ही जितने भी दोस्त हमारे class 9th, 10th, 11th, 12th में हैं, सभी के वीडियो डालना शुरू कर दिए हैं त्रैमासिक एग्ज़ाम के लिए। आप सभी उनको ज़रूर पढ़िएगा, देखिएगा, तो आप सभी को शेयर कर सकते हैं। वह प्रक्रिया जिसमें इत्र की गंध वायु में चारों ओर फैल जाती है कहलाती है, तो दोस्तों वो कहलाती है विसरण। विसरण वो कहलाती है। निम्न में कौन पदार्थ का मौलिक गुण है? निम्न में कौन पदार्थ का मौलिक गुण है? तो यहाँ पर जो मौलिक गुण होता है द्रव्यमान और आयतन होता है, पदार्थ का मौलिक गुण। अगला क्वेश्चन है आपका, पदार्थ के कण। पदार्थ के जो कण होते हैं अति सूक्ष्म होते हैं, गतिज ऊर्जा युक्त होते हैं, एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इनमें से सभी, ठीक है, लास्ट वाला जो है इनमें से सभी है और यही आपका राइट आंसर होगा। डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। उसके बाद हम बात करेंगे पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती है। तो दोस्तों जो पदार्थ होते हैं उनकी जो अवस्थाएं होती है वो 5 प्रकार की होती है। आप सभी दोस्त वो पांचों के नाम आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। सभी कमेंट बॉक्स में बताएं 5 कौन कौन सी होती है। सभी कमेंट करके बताइएगा 5 कौन कौन सी होती है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, निम्न में कौन पदार्थ का गुण नहीं है? तो इसमें जो तरंग दैर्ध्य है ये पदार्थ का गुण नहीं है। ये क्वेश्चन जो है आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, यही आपके खालिस्तान में पूछे जा सकते हैं, यही जोड़ी में और यही एक शब्द में और यही वस्तुनिष्ठ में और यही सत्यफत्य में पूछे जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। किसकी संपीड्यता सबसे कम होती है? तो ठोस जो होता है उसकी संपीड्यता सबसे कम होती है। निम्न में किसका घनत्व सबसे अधिक होता है? तो जो ठोस होता है इसका घनत्व सबसे कम होता है। अगला क्वेश्चन, किसी ठोस पदार्थ का सीधे वाष्प में परिवर्तन कहलाता है? तो मित्रों ये कहलाता है उदरपातन। किसी भी ठोस पदार्थ का किसमें बदल जाना? वाष्प में। ठोस पदार्थ का वाष्प में बदल जाना क्या कहलाता है? उदरपातन। वाष्पन की प्रक्रिया से उत्पन्न होती है तो ठंडक। वाष्पन की प्रक्रिया से जो उत्पन्न होगी क्या होगी दोस्तों? ठंडक। अगला क्वेश्चन है, 1000 डिग्री सेल्सियस तापमान का केल्विन में मान होगा। तो इसका अगर हम केल्विन में बदलेंगे 100 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 100 डिग्री सेल्सियस तापमान का केल्विन में मान होगा, तो इसको हम केल्विन में बदल देंगे तो इसका मान हो जाएगा 373.15 केल्विन। किसी पदार्थ का केल्विन में ताप 673.158 सेल्सियस या सेंटीग्रेड में इस ताप का मान होगा, तो इस ताप का जो मान होगा साथियों वो होगा 400, ठीक है, करेक्ट आंसर आपका 400। सौरमंडल में प्लाज्मा अवस्था की उत्पत्ति का कारण है, तो ये उच्च ताप, ठीक है, सौरमंडल में जो प्लाज्मा अवस्था है की उत्पत्ति जो हो रही है उसका क्या कारण हो सकता है? तो यह है उच्च ताप, मतलब तापमान का अधिक होना। गर्म करने पर गैस का आयतन होता है, ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा बढ़ जाता है, ठीक है। आर्द्र वायु में गीले कपड़े सूखते हैं। देखिए आर्द्र वायु, आर्द्र मतलब ठंडी वायु में, देर से, जल्द से, उमस के कारण, ठंडक के कारण, देर से मतलब जब वायु क्या है ठंडी है, ठीक है, तो कपड़े क्या करते हैं? देर से सूखते हैं। अगला क्वेश्चन, हवादार जगहों पर द्रव के वाष्पन का वेग बढ़ जाता है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में कौन सही नहीं है? पदार्थ सूक्ष्म कणों से बना है। इन चार वाक्यों में से आपको एक बताना है जो सही नहीं है। तो बता देता हूँ, ठोस पदार्थ का संपीड्यता द्रव से अधिक होती है, गलत है, कम होती है। ठीक है। तापमान बढ़ाने पर कोई ठोस पदार्थ है तो वो है आपका द्रव में परिवर्तित हो सकता है और बिना द्रव में बदल सीधे गैसीय अवस्था में जा सकता है और अपरिवर्तित रह सकता है। तो तीनों ऑप्शन आपके राइट है, मतलब ऑप्शन नंबर आपका उपर्युक्त सभी होगा। अब लास्ट क्वेश्चन आप सभी दोस्तों से है कि निम्न में किसका उदरपातन होता है? इसका राइट आंसर आप हमें कमेंट करके बताएंगे और आप कहाँ से इस वीडियो को देख रहे हैं आपका कमेंट बताइएगा करके कहाँ से आप इस वीडियो को देख रहे हैं। साथ ही अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे की बटन को ऑल पर कर लीजिएगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में मिलेगा और भी इस चैप्टर से यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।